Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, this is part 2 of class 6 science chapter The Living Organisms, Characteristics And Habitats. इस chapter के पार्ट वन वीडियो में हमने डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स को देखा, किस तरीके से वो अपने हैबिटेट्स के अकॉर्डिंग अपनी हैबिट्स में कुछ चेंज करते हैं, जिस प्रोसेस को हम अडेप्शन बोलते हैं। आपने फिश का और कैमल का एग्जाम्पल भी देखा। उसके बाद हैबिटेट के बायोटिक अबायोटिक फैक्टर्स के बारे में हमने पढ़ा। स्टार्टिंग के टॉपिक्स हम लोग पार्ट वन वीडियो में कवर कर चुके हैं, होपफुली वहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। बाकी जो टॉपिक्स है we will cover in this video. तो चलिए शुरू करते हैं। We were on page number 83, topic 9.3, a journey through different habitats. Different जो हैबिटेट्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स जहाँ पर रहते हैं, उनकी एक बार जर्नी करेंगे। सबसे पहले कुछ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स को देखेंगे, लैंड के ऊपर जो हैबिटेट है, और उसमें हम बात करते हैं डेजर्ट्स की। We discuss the abiotic factors of a desert. आपने डेजर्ट के कुछ अबायोटिक फैक्टर्स देखे। हर जगह आपको सैंड देखने को मिलेगी। दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, रात को बहुत ज़्यादा ठंड होती है, पानी बहुत कम मिलता है आपको, ग्रीन लीव्स नहीं देखने को मिलेगी, जो कैक्टस वगैरह है, थॉर्न, थॉर्नी बुशेस होंगी, ऐसे पेड़ आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे। And the adaptation in camel, और कैमल ने इसको किस तरीके से, इसकी वजह से अपने कुछ बिहेवियर में चेंजेस किए हैं, किस तरीके से अपने आप को अडाप्ट किया है। What about other animals and plant that are found in deserts? तो बाकी एनिमल और प्लांट्स के बारे में आप क्या कहेंगे जो डेजर्ट में मिलते हैं? Do they have the same kind of adaptations? क्या उन्होंने भी इसी तरीके से अपने आप को अडाप्ट किया है? There are desert animals like rats and snakes which do not have long legs that camel has. हमें पता है कैमल के लेग्स बहुत लंबे होते हैं, जिसकी वजह से जो हीट है सैंड की वो उसकी चेस्ट तक नहीं पहुंच पाती। लेकिन अगर हम बात करें डेजर्ट में जो रैट्स और स्नेक्स रहते हैं, उनके तो लेग्स बहुत लंबे नहीं होते। To stay away from the intense heat during the day, दिन में जो बहुत गर्मी वहाँ पर होती है उससे बचने के लिए they stay in burrows deep in sand. वो रेत में बहुत गहरे तक, अ, गड्ढा खोद के बरो में उसके अंदर रहते हैं। These animals come out only during the night when it is cooler. वो सिर्फ रात में बाहर निकलते हैं जब बाहर ठंड होती है, जैसा कि आपको 9.5 में दिखाया हुआ है। Some plants that grow in a desert, how are these adapted to the desert? 9.5 ये देखिए, लीव्स आपको किसी में नहीं दिखाई देगी, सभी की जो लीव्स हैं वो थॉर्न्स में कन्वर्ट हो गई है, कांटों में कन्वर्ट हो गई है, क्योंकि लीव्स पे आप जानते हैं, जैसा आपको बताया भी गया था पिछले चैप्टर्स में, जब आप सुबह उठते हैं आपको लीव्स के चारों तरफ यहाँ पे कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स दिखाई देती है, क्योंकि पत्तियों से पानी का लॉस होता है। आप साइंस में पढ़ेंगे उनमें स्टोमेटाज होते हैं जिनसे कि पानी बाहर निकल जाता है, जो कि इसीलिए वहाँ पे जो लीव्स हैं वो कन्वर्ट हो गई है थॉर्न्स में, जिससे कि थोड़ा सा भी पानी का लॉस जो प्लांट है आपका उससे ना हो।
Bring a potted cactus, एक पॉट में जो कैक्टस लगा होता है उसको लेके आइए, and leafy plant to the classroom, और एक लीफी प्लांट को लेके आइए। Tie polythene bags to some part of the two plants, दोनों प्लांट्स के कुछ पार्ट में पॉलीथीन बांध दीजिए, जैसे कि आपने chapter फोर, chapter सेवन की एक्टिविटी फोर में किया था। Where we study transpiration in plants, जहाँ पर आपने देखा है था प्लांट्स में ट्रांसपीरेशन होता है, जो पॉलीथीन है उसके ऊपर वाटर ड्रॉपलेट्स आपको मिलती है। Leave the potted plant in the sun, सूरज की धूप में थोड़ी देर उन दोनों प्लांट्स को रखिए, and observe after a few hours, और थोड़ी देर के बाद कुछ घंटों बाद ऑब्जर्व करिए। आप क्या देखेंगे? आप देखेंगे कि जो लीफी प्लांट है, जो पत्तियों वाला प्लांट है, उसके ऊपर जो पॉलीथीन आपने बांधी थी उसमें आपको वाटर ड्रॉपलेट्स, मॉइस्चर दिखाई देगा थोड़ा सा, लेकिन जो कैक्टस के ऊपर बांधी थी उसमें कुछ नहीं दिखेगा। Okay, desert plant lose very little water through transpiration. Transpiration में डेजर्ट के जो प्लांट्स हैं वो बहुत कम वाटर लूज करते हैं, क्योंकि वैसे वहाँ पर पानी बहुत कम मिलता है उन्हें। The leaves in desert plant are either absent, या तो लीव्स बिल्कुल एब्सेंट होती है, या फिर बहुत छोटी होती है, वेरी स्मॉल, और they are in the form of spines, या फिर वो स्पाइंस कांटों की फॉर्म में होती है। This help in reducing loss of water from the leaves through transpiration. ये हेल्प करता है कि लीव्स से, लीव्स में ट्रांसपीरेशन के टाइम पे जो वाटर लॉस होता है वो ना हो। The leaf like structure you see in cactus is in fact its stem. आपको जो पत्ती जैसा ये दिखाई देता है ना, ये, ये मत सोचिएगा ये इसकी लीफ है, ये एक्चुअली स्टेम होता है इसका। Okay, stem. Photosynthesis in the plant is usually carried out by the stem. ये भी एक इंपॉर्टेंट लाइन है। जो हमारे डेजर्टिक प्लांट है उनमें जनरली फोटोसिंथेसिस स्टेम करते हैं। वैसे ये पत्तियों का काम है और हमने पढ़ा भी है कि लीफ को किचन कहा जाता है क्योंकि वहीं पर फोटोसिंथेसिस होता है, फूड बनता है। लेकिन डेजर्ट प्लांट में ऐसा नहीं है, वहाँ पर ये काम जो स्टेम है, तना है, वो करता है। The stem is also covered with thick waxy layer, और स्टेम के ऊपर भी मोम जैसी एक वैक्स जैसी एक लेयर होती है, which help to retain water in tissue of cacti, जो कि कैक्टस के टिश्यूज़ में पानी को अंदर ही रखती है। आप जानते हैं मोम की अगर कोई चीज़ उससे पानी बाहर नहीं निकल सकता, तो मतलब थोड़ा सा भी वाटर लॉस वहाँ से ना हो। Most desert plant have roots that go very deep in the soil for absorbing water. और ज़्यादातर जो डेजर्ट प्लांट है उनकी लीव्स बहुत गहरे तक जाती है सैंड के अंदर, ताकि थोड़ा सा मॉइस्चर, थोड़ा सा पानी कुछ भी उन्हें मिले तो वो उसको वहाँ से यूज़ कर सके। तो देखिए इस तरीके से प्लांट्स ने एब्जॉर्ब अपने आप को अडाप्ट किया है पानी एब्जॉर्ब करने के लिए। रूट्स बहुत नीचे गई, लीव्स कन्वर्ट हो गई थॉर्न्स में, स्पाइंस में, और जो उसका स्टेम है उसने फोटोसिंथेसिस शुरू कर दिया। तभी कुछ प्लांट्स जो हैं वो अभी तक सर्वाइव कर रहे हैं डेजर्ट में।
अब हम बात करते हैं माउंटेन रीजन्स की। यहाँ के एनिमल्स और प्लांट्स ने कैसे अपने आप को अडाप्ट किया है। These habitats are normally very cold. ये आप जानते हैं माउंटेन रीजन्स बहुत हाई ऑल्टीट्यूड पर होते हैं, यहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा होती है एंड विंडी, हवा भी बहुत तेज़ चलती है। इन सम एरियाज, कुछ एरिया में स्नोफॉल में take place in winters, winters में बर्फ़ भी पड़ती है। The, there is a small variety of plants and animals living in the mountain region. Have you seen the kind of tree shown in figure 9.6? 9.6 में जो फिगर्स में ये जो प्लांट आपको दिए हुए, ये कुछ प्लांट है। ऐसे कुछ प्लांट्स आपको माउंटेन रीजन में देखने को मिलेंगे। और जैसे मैंने बताया ये कैनोपी वाले प्लांट्स होते हैं, ताकि जब स्नोफॉल हो तो नीचे वो फिसल के आ जाए, पेड़ के ऊपर ना रहे। और देखिए ये इधर कुछ स्नो लेपर्ड, ये यहाँ पे आपको कुछ एनिमल्स भी दिखाए हुए हैं। ये याक है और ये माउंटेन गोट है, गोट, याक एंड ये snow leopard. If you live in mountain region, अगर आप माउंटेन रीजन में रहते हैं या फिर कभी आपने विजिट किया है तो आपने देखा होगा a large number of such trees, बहुत सारे ऐसे पेड़ वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। But have you ever notice such tree naturally growing in other region? लेकिन क्या आपने किसी और रीजन में ऐसे पेड़ को उगते हुए देखा है? नहीं देखा होगा, नेचुरली नहीं उगते हैं। वैसे कोई लाके कहीं से उगा दे, किसी को अच्छे लगते हो ये प्लांट्स, तो वो बात अलग है। How are these trees adapted to condition prevailing in their habitat? इनके हैबिटेट में जो कंडीशन है, बहुत ठंड है, उन्होंने कैसे इसमें अपने आप को अडाप्ट किया है। These trees are normally cone shaped, ये जनरली कोन शेप के होते हैं ऐसे, एंड हैव स्लोपिंग ब्रांचेज, और इनकी ब्रांचेज में भी स्लोप होता है, नीचे की तरफ वो हमेशा होती है। The leaves of some of the trees are needle like, और ज़्यादातर उसकी पत्तियाँ जो है वो निडल सुई जैसी होती है। जैसे आपने एक फर ट्री के बारे में पढ़ा भी होगा फोर्थ क्लास में। This help the rain water and snow to slide off easily, इससे जो यहाँ पर बारिश होती है या फिर स्नो पड़ती है वो स्लाइड हो जाती है, फिसल जाती है आराम से नीचे। These could be trees with shapes very different from these. They could be trees, बहुत यहाँ पे और भी ट्रीज हो सकते हैं जिनकी शेप्स बहुत डिफरेंट होती है। Also present in mountain, they may have different kind of adaptations to survive on the mountain. उन्होंने अलग तरीके से अपने आप को अडाप्ट किया है माउंटेन्स में सर्वाइव करने के लिए। अब एनिमल्स की बात करते हैं। Animals living in mountain regions are also adapted to the condition there. उन्होंने भी अडाप्ट किया। सबसे पहले तो दे हैव थिक स्किन, या तो उनकी स्किन बहुत थिक होती है ताकि उनको बहुत कोल्डनेस जो है वो फील ना हो, या फिर फर होता है to protect them from cold. आपने लास्ट क्लास में देखा भी था कि जो कुछ हमारे एक, अ, स्पीशीज़ होती है गोट की, जिसको कि बहुत हाई ऑल्टीट्यूड पे चराने के लिए ले जाना पड़ता है, बहुत ऊंचाई पे, ताकि वहाँ पर ठंड ज़्यादा हो, उस ठंड से बचने के लिए जो फर ज़्यादा हो जो वहाँ की गोट्स हैं उनके ऊपर, जिससे कि पश्मीना बनता है। पश्मीना जो गोट, जिनसे, जिन गोट से पश्मीना मिलता है, उनको आप नीचे अगर चराएंगे तो वो आएगा ही नहीं कभी फर, इसलिए उनको बहुत ठंड में चराने के लिए ले जाना पड़ता है। ये फिफ्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि yaks have long hair to keep them warm, याक के बहुत लंबे लंबे बाल होते हैं जो, जो कि उन्हें गर्म रखते हैं। Snow leopard has thick fur on its body, इसके ऊपर भी थिक फर होते हैं बहुत ज़्यादा, ये देखिए।
और गोट को, ये तो शीप को तो आप जानते ही हैं। Including feet and toes, this protect its feet from, और इसके पैरों पर भी जो है फर होते हैं। स्नो लेपर्ड की बात हो रही है जो कि इसके पैरों को ठंड से बचाते हैं जब ये स्नो के ऊपर वॉक करेगा। तो देखिए धीरे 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 जैसे जैसे एनवायरनमेंट में चेंज होते रहे, ठंड बढ़ती रही होगी, इस तरीके से इन्होंने अपनी बॉडी को अडाप्ट किया होगा डिफरेंट एनिमल्स ने। जैसा कि कहा गया एक साथ ये बिल्कुल एकदम नहीं हुआ, एनवायरनमेंट में भी चेंज धीरे धीरे हुआ है और एनिमल्स और ट्रीज ने भी अडाप्शन धीरे धीरे ही किया है। The mountain goats has strong hoofs for running up the rocky slopes of the mountains. Goat जो है, जो आपको दिखाई हुई है, इनके हूफ्स, पैर जो होते हैं, खुर जिसको आप बोलते हैं हिंदी में, हूफ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं जिससे कि ये रॉकी माउंटेन के स्लोप से ऊपर आराम से चढ़ सकें। As we go up the mountainous region, जैसे आप माउंटेनियस रीजन में ऊपर जाएंगे, the surroundings change, surrounding change होंगी और आपको एडाप्टेशन जो है डिफरेंट हाइट पर वो भी अलग दिखाई देंगे। अब बात करते हैं ग्रासलैंड, घास के मैदान की। A lion live in forest or a grassland and is a strong animal that can hunt or kill animals like deer. एक एनिमल, एक लायन जो कि फॉरेस्ट या ग्रासलैंड में रहता है, स्ट्रॉन्ग एनिमल है जो कि लायन डियर, डियर को भी, डियर जैसे एनिमल को किल करता है, हंट करता है। It is light brown in colour, light brown होता है। Look at the picture of lion and that of deer in 9.8। ये लायन है एंड ये डियर है, देखा भी होगा आपने पहले। How are eyes placed in the face for these two animals? आंखें कैसी है इन दोनों एनिमल्स की? बिल्कुल सामने है, फेस के साइड में नहीं है, ऐसे और ऐसे। सिमिलरली आप डियर की भी देखेंगे। Are they in front और on the side of the face? ये बिल्कुल फ्रंट पर है जैसे हमारी होती है। बर्ड्स के आपने देखे होंगे उनकी साइड में होती है, लेकिन इनकी फ्रंट पर ही है। Lions have long claws in front leg, उनके आगे वाले लेग में लंबे क्लोज होते हैं, पंजे होते हैं, that can be withdrawn inside the toes, जिसको कि आप टोज से बाहर विड्रॉ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। Do the features of lion help it in any way to survive? क्या इसके जो फीचर्स हैं वो किसी तरीके से इसको सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं? Its light brown colour help it to hide in dry grassland. सबसे पहले सूखा जो घास है उसमें हेल्प करेगा इसका जो कलर है ब्राउन कलर छिपने में, ताकि ये दिखाई ना दे जब भी ये हंट करे अपने प्रे को, मतलब शिकार को। The eyes in front of face allow it to have a correct idea about the location of its prey. आंखों के सामने जो आंखें हैं इसकी, उससे ये बिल्कुल करेक्ट आइडिया लगा पाता है कि प्रे जो इसका शिकार है वो कहाँ पर है। अब deer is another animal that live in forest and grassland. Deer दूसरा एनिमल है। इट हैज़ स्ट्रॉन्ग टीथ, इसके जो दांत है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। For chewing hard plant stem of the forest. Forest के जो प्लांट होते हैं उनके स्टेम बहुत हार्ड होते हैं, तो उसको ये चबा सके इसके लिए इसके पास स्ट्रॉन्ग टीथ है। A deer need to know about the presence of predators. अब डियर को ये पता होना चाहिए कि प्रेडेटर जो है, जो उसका शिकार करने वाला है, वो कहाँ पर है।
In order to run away from them, ताकि वो वहाँ से भाग सके and not become their prey और उनका शिकार ना बने। It has long ears to hear movements of predators, इसलिए इसके कान बहुत लंबे हैं, इसने ऐसे अडाप्ट किया, कान लंबे हैं तो उससे ये साउंड सुन लेता है बहुत दूर से अपने प्रेडेटर की मूवमेंट की। The eyes on the side of the head, और आंखें जो है आंखें साइड में हैं, वो अलाउ करती है इसको look to look in the all direction for danger, ताकि ये डेंजर में चारों डायरेक्शन में देख सके, इधर भी और इधर भी। The speed of the deer help them to run away from the predators, और स्पीड भी इनकी अच्छी है तो उससे प्रेडेटर से भाग सकते हैं। There are many other features of a lion, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं लायन के, डियर के और बाकी जो प्लांट्स हैं जो कि हेल्प करते हैं उनको सर्वाइव करने में उनके हैबिटेट में। तो ये हमने देखा कुछ एनिमल्स जो कि टेरेस्ट्रियल उसमें जो रहते हैं सराउंडिंग में, ज़मीन के ऊपर रहते हैं, कैसे आपके माउंटेन वाले जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं उन्होंने अडाप्ट किया है, डेजर्ट वालों ने कैसे किया है, और जो नॉर्मल ग्रासलैंड में रहते हैं उन्होंने कैसे किया है। इसकी आंखें सामने होती है क्योंकि इसको देखना है, भागना नहीं है डर के। इसकी साइड में होती है ताकि ये एकदम से पूरा 360 डिग्री तक अपने उसको देख सके कि कहीं डेंजर खतरा तो नहीं है। अब बात करते हैं सम एक्वेटिक हैबिटेट्स की, कुछ ऐसे हैबिटेट जो पानी में रहते हैं, कुछ ऐसे जानवर उनके हैबिटेट के बारे में। पहले बात करेंगे ओशियंस की। हमने देखा है कि किस तरीके से फिश ने अपने आप को अडाप्ट किया है सी में रहने के लिए। स्ट्रीमलाइन बॉडी है ताकि स्विमिंग में आसानी हो। फिन्स हैं उनके पास जिसको कि फ्लैप करके वो आगे जाती हैं। उसके बाद ये जो टेल है उनकी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जो है मूव करती है जिससे कि बैलेंस रहे। और इनके पास गिल्स होते हैं जो कि पानी में ऑक्सीजन जो डिजॉल्व है, घुली हुई है, उससे सांस ले सके। Many other sea animals have streamline bodies to help them move easily in the water. बहुत और भी अगर आप एनिमल्स को देखेंगे उनकी बॉडी भी स्ट्रीमलाइंड होती है जिससे वो आसानी से पानी में जो है मूव कर सके। जैसे कि अगर आप देखें क्रोकोडाइल को। There are some sea animals like squids and octopus which do not have this streamline body. Octopus या स्क्विड्स को आप देखेंगे तो उनकी बॉडी स्ट्रीमलाइन नहीं होती। They stay deeper in the ocean, वो बहुत गहराई में रहते हैं ओशन के, नियर द सी बेड, लगभग जहाँ पे ओशन का बिल्कुल सी बेड बोलते हैं हम, जहाँ पे बिल्कुल ख़त्म होती है होता है ओशन और नीचे जो ज़मीन है आपको वो मिलेगी, ये लगभग वहाँ रहते हैं। And catch any prey that move towards them, और नीचे की तरफ कोई भी अगर शिकार आता है तो उसको पकड़ के ये खाते हैं। हाउएवर जबकि when they move in water they make their body shape streamline, लेकिन अगर ये पानी में मूव करते हैं, ये नीचे ही रहेंगे, ऊपर नहीं आएंगे, वहीं पे शिकार को खा लेते हैं अपने, लेकिन अगर ये पानी में मूव करते हैं, ऊपर आते हैं, तो फिर ये अपनी बॉडी को स्ट्रीमलाइंड बना लेते हैं। These animals have gills to help them use oxygen dissolved in water, और इनके भी गिल्स होते हैं ताकि ये ऑक्सीजन जो डिजॉल्व है पानी में उसको यूज़ कर सके सांस लेने के लिए। There are some sea animals like dolphins and whales कुछ और सी एनिमल्स हैं, जैसे डॉल्फिन्स हैं, वेल्स हैं, दैट डू नॉट हैव, जिनके गिल्स नहीं होते, they breathe in air through nostrils या फिर ब्लो होल्स। ये भी अपने नाक में जो छेद है इनके ब्लो होल्स हैं, जो कि इनके upper part of their head, sir के ऊपर वाले पार्ट में इनके छेद होते हैं डॉल्फिन और वेल्स के, उसी से ये सांस लेती है। इसलिए आपने देखा होगा कई बार ये सांस लेने के लिए पानी के ऊपर आती है ऐसे और फिर नीचे जाती है। तो ऊपर आके नीचे जाती है, जो डाइव करती हैं ये, वो क्यों करती है? क्योंकि हवा में इनको सांस लेना होता है, इनके गिल्स नहीं होते हैं। Okay, this allow them to breathe in air when they swim near the surface of the water. इसलिए ज़्यादातर पानी के ऊपर सरफेस पे स्विम करती है, ज़्यादा गहराई में नहीं जाती, क्योंकि इनको थोड़ी देर में ऊपर आके फिर ब्रीद भी करना होता है, हवा से सांस लेती हैं ये। They can stay inside the water for a long time without breathing, लेकिन उन्होंने अपने आप को ऐसे अडाप्ट किया है कि बहुत फ्रीक्वेंटली, ऐसा नहीं कि पानी में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ही ये जा रही है। अगर ऐसा होता तो बहुत जल्दी इनकी स्पीशीज़ फिनिश हो जाती, क्योंकि इन्हें शिकार करने का टाइम नहीं मिलता। ये बहुत लंबे टाइम तक बिना सांस लिए रह सकती है, पानी के अंदर रह सकती है, फिर बहुत लंबे टाइम के बाद ऊपर आती है, एक जंप करती है ऊपर से और फिर सांस लेके मतलब पूरा ब्रीथ करके हवा में फिर से नीचे चली जाती है। They come out to the surface from time to time, time to time ये ऊपर आती रहती है ब्रीद इन करने के लिए एयर से। Did you ever see interesting activity of dolphin in television programme और फिल्म्स ऑन द ओशन? आपने बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी देखी होगी जो डॉल्फिन्स करती है। ओके, अब बात करते हैं पॉन्ड्स एंड लेक्स की। ये तो आपने देखा ओशन के जो एनिमल्स हैं उन्होंने कैसे अडाप्ट किया है। छोटे छोटे जो पॉन्ड्स, तालाब या फिर लेक्स जो होती हैं, झीलें, उनमें कैसे अडाप्शन हुआ है। Have you seen plants growing in ponds, lakes, rivers and even some drains? कुछ नालों में, ड्रेन्स में, कुछ नदियों में, लेक्स, झीलों में, पॉन्ड्स में कुछ प्लांट्स आपने देखे हैं। Go on a field trip to a nearby pond, पास वाले पॉन्ड में के पास जाइए if possible and try to observe the kind of plants that are seen there. और कैसे प्लांट्स आपको वहाँ दिखाई देते हैं वो ऑब्जर्व करिए। Observe their leaves, stem and root of these plants. उन प्लांट्स के रूट्स कैसे हैं, स्टेम कैसा है, लीव्स कैसे है, वो आप देखेंगे। Some of these plants have their root fixed in the soil below the water. कई प्लांट्स इनमें से ऐसे हैं जिनकी रूट जो है पानी के नीचे फिक्स्ड होती है। ये देखिए जैसे कि इनकी बात हो रही है, पानी के नीचे जो सॉइल है वहाँ सी बेड, जो सी बेड नहीं कहेंगे इसको, ये जो नीचे मिट्टी होती है इसमें उनकी सॉइल फिक्स हो, इनकी, इसमें उनकी जड़ फिक्स होती है और ये बाहर तक आए हुए होते हैं। सम किसी के रूट फिक्स होती है, किसी एक्वेटिक जो कुछ प्लांट्स हैं उनकी रूट सबमर्ज रहती है पानी के अंदर ही, ऐसे ऊपर प्लांट है और पानी में ही इनकी जड़ है। इन टेरेस्ट्रियल प्लांट्स, जो प्लांट्स ज़मीन के ऊपर उगते हैं, roots normally play a very important role in absorption of nutrient and water from the soil. हमने देखा कि जो हमारे टेरेस्ट्रियल प्लांट्स हैं वो सॉइल से, मिट्टी से पानी भी लेते हैं और बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी लेते हैं, जबकि एक्वेटिक प्लांट्स में roots are much reduced in size. बहुत छोटी रूट्स होती हैं, बहुत लंबी रूट्स नहीं मिलेंगी आपको, क्योंकि पानी के लिए उन्हें गहराई तक जाने की ज़रूरत ही नहीं है, वो ईजिली अवेलेबल है। And their main function is to hold the plant in place, और उनका मेन फंक्शन बस इतना ही होता है कि वो प्लांट को होल्ड करके रखे उस जगह पे, बस बैलेंस बनाने का होता है। The stem of these plants are long, hollow and light. इनके जो स्टेम होते हैं वो लंबे होते हैं, खोखले होते हैं और बहुत हल्के होते हैं, अदरवाइज प्लांट गिर जाएगा क्योंकि इतना अच्छा ग्रिप नहीं बनता। पानी के नीचे भी मिट्टी आप देखेंगे तो वो बहुत दलदल होती है, ऐसा नहीं कि बहुत फिक्स्ड ग्रिप उन्हें मिल जाए। The stem grow up to surface of water while the leaves and flowers float on the surface of water. जो स्टेम है वो सरफेस ऑफ वाटर से ऊपर आता है और लीव्स और फ्लावर्स की बात करें तो वो पानी के सरफेस पे फ्लोट करते रहते हैं, जैसे आपने लोटस को देखा होगा। Some aquatic plants are submerged in water. कुछ एक्वेटिक प्लांट्स हैं जो कि पानी में सबमर्ज रहते हैं। अभी हमने बात की इनकी कि जड़ जो है ये मिट्टी में यहाँ रहती है, बहुत लंबी जड़ें नहीं होती, बहुत छोटी होती है। प्लांट ऊपर तक आ जाते हैं, लंबा सा स्टेम होता है और पत्तियाँ और जो फ्लावर्स हैं वो तैरते रहते हैं पानी के ऊपर। लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे भी हैं जिनकी जो जड़ है वो पानी में ही सबमर्ज रहती है, डूबी रहती है। All parts of such plants are under water, और इस इस प्लांट के सारे पार्ट्स अंडर वाटर होते हैं। Some of these plants have narrow and thin ribbon like leaves. इनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो बहुत पतली होती है, रिबन जैसी होती है। These can be bend to bend in the flowing water. ये आसानी से बहते हुए पानी में बेंट हो जाती है, झुक जाती है। अगर सीधी रहेंगी तो ऑब्वियसली टूट जाएगी। इन सम सबमर्ज प्लांट, कुछ प्लांट जो पानी के अंदर सबमर्ज है, डूबे हुए हैं, leaves are often highly divided. Leaves जो है बहुत डिवाइडेड होती है, बहुत पतली पतली होती है, through which the water can easily flow without damaging them, ताकि पानी बिना उनको डैमेज किए उनके बीच से निकल जाए। ऐसी पत्तियां बहुत उसमें डिवाइडेड होती है ताकि बीच से पानी चला जाए। अगर पूरी एक पत्ती होगी तो फिर पानी अगर फ्लो से आएगा तो ये टूट जाएगी obviously. Frogs usually live in ponds. Frogs generally ponds में रहते हैं। Frogs can stay both inside the water as well as move on the land. दोनों जगह ये रह सकते हैं। They have strong back legs. इनके पीछे के जो पैर होते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। That help them in leaping and catching their prey. जो इनकी हेल्प करते हैं उछलने में, आगे लीप करने में और अपने प्रे को कैच करने में, अपना इनका जो शिकार है उसको पकड़ने में। दे हैव वेब्ड फीट. इनके जो पैर है वो वेब्ड होते हैं। वेब है यहाँ पर, डक्स में भी देखे होंगे, जो कि हेल्प करते हैं स्विमिंग में। Which help them swim in water. जो यहाँ पे वेब्स होते हैं जो कि इनकी हेल्प करते हैं स्विमिंग में। Okay, we have discuss only a few common animals and plants compare to wide variety that live in different habitat. हमने कुछ एक ही यहाँ पर देखे, जैसे पॉन्ड में सिर्फ हमने फ्रॉग देखा, और भी रहते हैं डक्स भी, जैसे बताया मैंने, उनके भी जो फीट है वो कैसे होते हैं, वेब्ड होते हैं ताकि वो स्विम कर सके आसानी से।
तो हमने बहुत सारे प्लांट्स की वैरायटी में से कुछ एक को ही देखा। You may also, you may have also notice that very wide variety in plants around you. आपने ये भी देखा होगा हमारे चारों तरफ कितनी वैरायटी है प्लांट्स की। When you prepare a herbarium as part of the suggested activities in chapter seven, chapter seven में आपको एक हर्बेरियम बनाने की एक्टिविटी दी हुई थी। इमेजिन करिए कि कितने वैरायटी ऑफ प्लांट्स आप अपने हर्बेरियम में रख सकते हैं, of leaves of plant from all regions of the earth. अगर अर्थ के सभी रीजन से आप कुछ प्लांट्स अपने हर्बेरियम में रखें तो कितनी वैरायटी ऑफ लीव्स आपको देखने को मिलेगी। That's all for now. अब हमारा जो फोर्थ और लास्ट पार्ट है इसका, that is characteristics of organisms, ये हम लोग इस chapter की लास्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thank you so much for watching. Hopefully यहाँ तक chapter आप सभी को समझ में आ गया हो।